दोस्तों नमस्कार, stock of the day में आपका स्वागत है और आज हम बात करेंगे Federal Bank के बारे में। बैंकिंग सेक्टर का एक शेयर है, उसके बारे में हम बात करेंगे। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं इसका जो चेकलिस्ट है, प्रो चेकलिस्ट यहाँ पे लगाई है। आज का जो भाव है एक सौ इकतीस रुपये का इसका प्राइस रहा है। जो डिफ़ॉल्ट की प्रोबेबिलिटी है अगले बारह महीने में बिल्कुल नहीं है। क्वालिटी चेक में ग्रीन फ्लैग है और ग्रोथ स्कोर काफ़ी अच्छा है। ये जो चार्ट लगा हुआ है वन वीक का चार्ट है, वन वीक में सात परसेंट से ज़्यादा रिटर्न दे चुका है। अगर मैं बात करूँ वन मंथ की तो वन मंथ में जो शेयर का रिटर्न है वो आठ पॉइंट पाँच आठ का है। अगर हम लास्ट वन ईयर की बात करते हैं तो जो शेयर ने चालीस परसेंट से ज़्यादा का रिटर्न दिया है, यानी कि सेवेंटी एट रुपये का हुआ करता था और वन थर्टी फोर तक इसने हाईएस्ट बनाया है। देखिए प्राइवेट सेक्टर का बैंक है और मार्केट कैपिटलाइजेशन सत्ताईस हज़ार नौ सौ सत्रह करोड़ रुपए की है। पी जो शेयर का है वो चौदह पॉइंट एक सात का है। Dividend yield one point three six की है और आप देखेंगे जो अभी प्राइस है वो एक सौ इकतीस पे है। तो जहाँ तक आप इसको देख सकते हैं कि एक सौ बत्तीस, एक सौ तीस रुपये में आपको एक अच्छा क्वालिटी stock मिल रहा है, ज़्यादा महंगा नहीं है। बट फिर भी मैं आपको बताना चाहूँगा, किसी भी शेयर में एंटर करने से पहले खुद के एनालिसिस ज़रूर कीजिएगा, अपने फाइनेंशियल एडवाइजर से राय ज़रूर लीजिएगा। बात करते हैं शेयर के फाइनेंशियल कंडीशन की, तो यहाँ पे आप देखेंगे 2019, 2020 और 2021 और ये 2022, ये रेवेन्यू को दर्शा रहा है और ये प्रॉफिट को दर्शा रहा है। यहाँ पे 2019 में 1.32 का था, यहाँ पे 1.58, 1.66 और 1.97, यानी कि साल दर साल इसमें आप ग्रोथ में बढ़ोतरी देखने को मिले है। ऐसे ही रेवेन्यू भी आप देखेंगे यहाँ पे साल दर साल बढ़ रहा है। तो शेयर जो है बैंक ग्रोथ रेट पे चल रहा है। और अगर आप शेयर का आप होल्डिंग पैटर्न देखेंगे, यहाँ पे देखिए प्रमोटर्स के पास जीरो, म्यूचुअल फंड के पास लगभग बत्तीस परसेंट से ज़्यादा की होल्डिंग, डी के पास लगभग दस परसेंट की, एफ I I के पास भी आप देखेंगे एक छोटे से बैंक में कितनी अच्छी होल्डिंग है, छब्बीस परसेंट से ज़्यादा की होल्डिंग है। तो एक पॉजिटिव है ये आपके लिए। बाकी जो है वो रिटेल इन्वेस्टर्स के पास इसका शेयर स्टेक है। अगर शेयर की फोरकास्टिंग की हम बात करते हैं तो 28 एनालिसिस है जो इसको कवर कर रहे हैं, 86 परसेंट बोल रहे हैं कि आपको इसमें बाइंग करनी चाहिए। और यहाँ पे आप देख सकते हैं अभी करंट में हम अक्टूबर 2022 में है, ये अक्टूबर 2023 का यहाँ पे दिखाया गया है। लोवेस्ट अगर ये रहता है तो एक सौ ग्यारह रुपये तक जा सकता है और हाईएस्ट इसका एक सौ छियासी रुपये बता रहे हैं, यानी कि 132 से 40 परसेंट का एक आपको इसमें मिल सकता है। इसके अलावा यहाँ पे आप देखेंगे आईसीआई डायरेक्ट जो है वो भी इसको जो ब्रोकरेज हाउस है वो भी इसकी रैंकिंग बता रहा है कि एक सौ पचपन रुपये तक का इसका प्राइस जाने की पॉसिबिलिटी है।
तो बैंकिंग सेक्टर का अच्छा शेयर है। अगर आप बिगनर से आपने शेयर मार्केट में शुरुआत की है तो ज़्यादा महंगा शेयर नहीं है, आप इसको अपने पोर्टफोलियो में ऐड कर सकते हैं। बट फिर भी मैं आपको कहना चाहूँगा कि आप खुद की एनालिसिस ज़रूर करें किसी भी शेयर में एंटर करने से पहले। देखिए, अगर आप शेयर मार्केट में trading करना चाहते हैं तो डीमेट अकाउंट की आवश्यकता होती है और एंजल ब्रोकिंग एक अच्छा प्लेटफॉर्म है जिसमें आप अपना डीमेट अकाउंट ओपन कर सकते हैं और अपनी trading की जर्नी शुरू कर सकते हैं। डिस्क्रिप्शन में मैंने लिंक दिया है, लिंक पे क्लिक करके आप अपना अकाउंट ओपन करें। वन ईयर के लिए कोई चार्ज नहीं है, बिल्कुल फ्री होगा, केवल बीस रुपये आपको trading चार्जेस देना होता है। तो ये थी जानकारी Federal Bank के बारे में। जानकारी अगर आपको अच्छी लगी हो लाइक और सब्सक्राइब करके इंक्रीज कीजिएगा। Thank you very much for watching.